नमस्कार, JyotishIndrani में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को हथेली में ऐसी जगह, ऐसी साइन, ऐसे योग के बारे में बताने वाली हूँ जो कि आपको बताती है कि आपको करियर किस क्षेत्र में चुनना चाहिए। दूसरी चीज, नेतृत्व के द्वारा ख्याति प्राप्त करने वाली योग। तो देखिए, हथेली में नेतृत्व और ख्याति बहुत सारी चीज मैं बताऊंगी, उसको एक तरह से मैं समराइज नहीं कर सकती हूँ। जब मैं डिटेल में बताना शुरू करूंगी तो अंत तक आप लोगों को बहुत अच्छा, बहुत इंटरेस्टिंग बात है। आज तक शायद नहीं कोई यूट्यूब पर मुझे ऐसा वीडियो मिला, तो मैं वो आप लोगों को आज मैं बता रही हूँ। देखिए, और हथेली में पितृ स्थान कौन सा होता है? जैसा कि आपको पता है, हथेली में पितृ स्थान, मातृ स्थान, भाई बहन का, वाइफ का, जनता का, सबका स्थान रहता है हाथ में। तो कहाँ पे वो ऐसी जगह होती है, कौन सी ऐसी जगह होती है? जैसा कि आपको पाम दिख रहा है ना, इस पाम में तो मैं स्टार्टिंग से एक एक वीडियो बनाऊंगी। आज मैं सिर्फ आपको पितृ स्थान के बारे में बताऊंगी और नेतृत्व से ख्याति प्राप्त कैसे करते हैं इस चीज को बताऊंगी। तो देखिए, ये जो जगह होता है, जैसा कि मैं फिंगर के बारे में अभी तक तो मैंने बता रखा है। अब देखिए, ऊपर से फिर नीचे आते हैं। अब मैं आपको माउंट के बारे में बताऊंगी। इसी माउंट को, जो कि आपके जुपिटर guru finger के नीचे वाले माउंट को हम लोग पितृ स्थान बोलते हैं। यही स्थान वो है जो कि आपके अंदर में अहम की भावना, आपके अंदर में शासन करने की प्रवृत्ति, लीडरशिप क्वालिटी जिसको हम लोग बोलते हैं। और यही स्थान से हम लोग किसी भी जातक का इच्छा शक्ति, महत्वाकांक्षा, हर चीज को देखते हैं। मैं पितृस्थान क्यों बोलती हूँ? आपको palmistry की बुक में नहीं मिलेगी ऐसा। सामुद्रिक शास्त्र में इसका वर्णन किया गया है कि ये जगह को हम लोग पितृस्थान बोलते हैं, ठीक है। और ये जगह उष्ण होता है, गर्म होता है, इसीलिए मैं लास्ट में आपको बताऊंगी। तो अगर ये प्रधान व्यक्ति हो, यानी गुरु प्रधान व्यक्ति हो, तो इन्हें कौन सा बीमारी होने के चांसेस ज़्यादा होता है और उन्हें किस तरह से सावधान रहना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले आपको देखते मैं बताती हूँ। देखिए, गुरु पर्वत के आसपास से मुख्य रूप से तीन रेखाएं उदित होती है। यहीं से एक होती है जो कि Heart Line होती है, मेन मेन लाइन जो होती है ना, मेन मेन लाइन जो कि प्राथमिक रेखाएं बोलते हैं, प्राइमरी लाइन बोलते हैं, वो यहीं से उदित होती है। देखिए, ये रेखाएं हो गई, ये होगी जीवन रेखा, ये होगी मस्तिष्क रेखा। इन तीनों मुख्य रेखाओं का उद्गम स्थान आपका गुरु का पर्वत Jupiter Mount होता है। देखिए, मैं एक ही वीडियो में बहुत कुछ कवर करने वाली हूँ, बहुत अच्छी चीजें। इस पर्वत को नेतृत्व जो करता है इस पर्वत को, इसीलिए इस पर्वत का प्रिडिक्शन जब हम लोग करते हैं, आपके अंदर गुरु की प्रधानता कितनी है, जब इस चीज का प्रिडिक्शन करते हैं तो हम लोग जुपिटर की फिंगर को देखते हैं, क्योंकि इस माउंट का नेतृत्व हमारा जुपिटर का फिंगर ही करता है। गुरु का पर्वत से क्या देखते हैं? नेतृत्व क्षमता देखते हैं, किसी का इच्छा शक्ति देखते हैं, यहाँ से किसी का गर्व, महत्वाकांक्षा, सम्मान पाने की इच्छा कितनी होती, ये सारा कुछ हम लोग गुरु पर्वत से देखते हैं। देखिए, जो भी जातक गुरु प्रधान होगा, ये गुरु प्रधान होगा तो गुरु प्रधान किस प्रकार से हम लोग देखेंगे? जब आप फिंगर को इस तरह से देखेंगे, इस तरह से करेंगे, तो ये जो सेटिंग जो होता है, जड़ जो होता है, रूट जो होता है फिंगर का, वो अगर ऊपर की ओर हल्की सी ऊपर हो, यानी कि आपकी शनि की फिंगर से थोड़ी ऊपर हो, तो इट मीन्स अच्छा डेवलप है और उभरा हुआ हो, धसा हुआ ना हो। अगर सपोज एक सेकेंड के लिए आपका फिंगर छोटा हो और सेटिंग अगर अप हो, यानी जगह ज़्यादा मिला हो, ये सेटिंग अप हो, जगह गुरु पर्वत को ज़्यादा मिला हो, इट मीन्स आपका ये विकसित है। तो गुरु प्रधान व्यक्ति जो भी होते हैं, धर्म और परंपराओं से विशेष प्रेम करते हैं, आदर्शवादी होते हैं। जो भी जातक गुरु प्रधान होते हैं बहुत ही आदर्शवादी होते हैं, सामाजिक होते हैं और अपनी परंपराओं से, अपने धर्म से बहुत ज़्यादा प्रेम करने वाले होते हैं, आध्यात्मिक भी होते हैं, spirituality का भी लेवल यहीं से हम लोग देखते हैं। ये बहुत ही शुद्ध और शुभ स्थान बोला गया है। यदि तर्जनी की फिंगर की सेटिंग मान लीजिए लो हो, ये तो मैंने अप के बारे में बताया, यही अगर लो हो तो इन पर्वतों के गुणों को घटाती है। लाइक कोई जातक धार्मिक कम होगा, उनमें महत्वाकांक्षा की कमी होगी, जिम्मेदारी नेतृत्व करने की कमी होगी, जिम्मेदारी उठाने में कतराएंगे, जिनकी भी सेटिंग लो हो। तो फिंगर की सेटिंग बहुत ही मैटर करता है। अगर आप किसी का भी हाथ रीड करते हैं, देखिए होता क्या है ना, हम लोग एक दो तीन चार रेखाएं के बारे में जान लेते हैं, रेखाएं तो बाद में आती है। सबसे पहले कहते हैं ना, जैसे घर का नींव मजबूत होना चाहिए, तो हमारा हाथ का शेप, फिंगर की सेटिंग, फिंगर की लंबाई, ये सारे नींव होते हैं। इसी नींव के बेस पे हम लोग किसी का भी हाथ का प्रिडिक्शन करते हैं। और देखिए ये साइंटिफिक व्यू से प्रिडिक्शन होता है, ऐसा नहीं कि मैं भगवान हूँ और मैं भविष्यवाणी करने बैठ गई हूँ, ऐसा नहीं होता है। एकदम से लॉजिक से, प्रैक्टिकल रूप से मैं एक एक चीज को समझा के बोलती हूँ, इसीलिए मैंने ये कवर किया है। क्योंकि जब मैं पाम का रीड करती हूँ तो आप लोग बोलते हैं ना, कैसे आपको पता चलता है, ऐसी रेखाएं हैं, मैं तो ऐसा नहीं हूँ, है ना। आप लोग कमेंट भी करते हैं कि मेरे फिंगर में, मेरे हाथ में इतने सारे शुभ चिन्ह हैं, बट मैं तो ऐसा ही हूँ, मुझे इतना लाभ नहीं हो रहा है। अगर मान लीजिए आपका बेस ही कमजोर होगा तो ऊपर कितनी भी अच्छी इमारतें बना ले, कितना दिन चलने वाला है, वही चीज होता है। तो इसीलिए मैं आपको बेसिक चीजें बता रही हूँ। जब भी हाथ की रीड करते हैं, रेखाएं चिन्ह तो बाद में हम लोग देखते हैं, लेकिन सबसे पहले बेस देखते हैं। अगर वही मान लीजिए इसका सेटिंग लो हो तो इनके गुणों में घटौती करती है, और वही अप हो तो बढ़ोतरी करती है। अब मान लीजिए कभी-कभी आप देखते होंगे कि अनामिका से बड़ी तर्जनी है, तो कभी-कभी अनामिका से बड़ी अगर तर्जनी हो तो ये विशेष गुण होता है। हर किसी का नहीं देखेंगे गुरु का फिंगर बड़ी हो। अगर किसी भी जातक का गुरु का फिंगर अगर अनामिका फिंगर से बड़ी हो तो इनकी विशेषताएं बढ़ाती है। उच्च स्थिति में तर्जनी और Jupiter Mount काफी डेवलप बोला जाता है। मान लीजिए आपकी फिंगर की सेटिंग उच्च हो और फिंगर भी लेंथ में अच्छी हो, मान लीजिए अनामिका के बराबर हो या अनामिका से बड़ी हो, तो इट मीन्स बहुत अच्छा लेवल है, ठीक है। तो इस सिचुएशन में तो ऐसे जातक गुरु प्रधान होते हैं। आप किस तरह से जानेंगे, फिंगर लंबी हो, माउंट डेवलप हो, और ये देखिए ये जो सेटिंग है ना, ये सबसे मैटर करता है।
तो ये सेटिंग ऊपर हो तो ऐसे जातक गुरु प्रधान होते हैं। अब देखिए इनकी विशेषता क्या होती है और इसको मैं कॉम्बिनेशन करके बताती हूँ। अगर मान लीजिए आपकी गुरु पर्वत के साथ साथ कोई और पर्वत डेवलप हो, जैसे आप कुंडली में देखते हैं गुरु के साथ में अगर कोई ग्रह बैठ जाता है तो जिस योग का निर्माण करता है उस योग का क्या फल होता है, उसी प्रकार से हथेली से आप देख सकते हैं कि आपकी हथेली का माउंट और दूसरा माउंट दोनों को मिला के क्या रिजल्ट आता है। तो आप गुरु के पर्वत के साथ साथ कोई अन्य पर्वत भी डेवलप हो तो क्या फल मिलता है, कौन सा कैरियर चुनना चाहिए। जैसा कि मैं वीडियो के स्टार्टिंग में बोली हूँ कि करियर भी आप आसानी से यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। जिस तरह से कुंडली में एक गुरु और सूर्य अच्छा हो जाए तो जातक बहुत अच्छा लाइफ जी लेता है, उसी प्रकार से हथेली में अगर अन्य पर्वत के साथ साथ गुरु पर्वत भी विकसित हो तो ये विशेषताओं को बढ़ाती है, वहीं गुरु के साथ अन्य पर्वत हो अंडर डेवलप हो तो घटाती है। अब देखिए शुरू से हम लोग लेते हैं, यदि आप गुरु के साथ देखेंगे शनि की पर्वत विकसित हो तो शनि की पर्वत विकसित कैसे होता है? तो ऐसा नहीं कि शनि का पर्वत उभार लिया हुआ हो कभी भी विकसित नहीं बोला जाता है, उसे निगेटिव बोला जाता है। धसा हुआ दबा हुआ ही शनि का माउंट अच्छा होता है। जब मैं शनि के बारे में बताऊंगी तो इस टॉपिक पे आऊंगी तो मैं आप लोगों को बताऊंगी। अभी देखिए यदि शनि भी विकसित हो और मध्यमा अधिक लंबी हो, यदि मान लीजिए शनि विकसित हो और मध्यमा अधिक लंबी हो और ये भी विकसित, इसका तो विकसित का क्राइटेरिया मैंने बता दिया, ये सब होना चाहिए। तो गुरु के साथ साथ यदि शनि भी विकसित हो तो ऐसे व्यक्ति में अहम भाव जो है ना सीमित रहता है। अहम तो होता है उनमें, एक तरह से स्वाभिमान आप बोल सकते हैं, जैसा कि है ना अहम और स्वाभिमान में थोड़ी सी अंतर होती है, तो वही चीज होता है। अहम भाव में एक सीमित लेवल तक होता है, ज्यादा नहीं होता, एक सीमित लेवल तक होता है। कहाँ पे उन्हें अहम दिखाना है वो कहाँ पे नहीं दिखाना है, ये चीज पता होता है उन लोगों को। अब दूसरा चीज देख लीजिए, यदि मान लीजिए जुपिटर के साथ साथ आपका सूर्य बहुत बलवान हो, मतलब सूर्य पर्वत विकसित हो, तो सूर्य पर्वत किस तरह से विकसित होगा? सेटिंग अप होना चाहिए, फिंगर लंबी होनी चाहिए और यहाँ पे उभार लिए हुए हो। और देखिए एक चीज मैं आपको और बता देती हूँ, अगर मान लीजिए कोई भी पर्वत दबा हुआ हो बट उस पर एक से या दो खड़ी लाइनें हो तो इट मीन्स उस पर्वत का गुण उस जातक में भरपूर मात्रा में उसे विकसित के बराबर ही माना जाता है, ठीक है ना। जिस तरह से आप कोई मेडिसिन को लेने जाते हैं वो ब्रांड आपको नहीं मिलता, लेकिन उसी ब्रांड से उसी चीज़ से मिलता जुलता चीज़ें मिल जाती है ना। उसी प्रकार से यदि मान लीजिए दबा हुआ पर्वत हो और इस पे खड़ी खड़ी दो लाइनें भी हो तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो गुरु के साथ साथ अगर आपका सूर्य भी डेवलप हो तो ऐसे ही जातक नेतृत्व में ख्याति मिलती है, शासन करते ख्याति मिलती है। यानी आप कभी भी अपने हथेली के जुपिटर और सूर्य को स्ट्रांग पाएं तो ऐसे जातक पॉलिटिक्स में अपना किस्मत आजमा सकते हैं, या फिर कहीं भी बहुत अपर पोस्ट पे जहां से वो नीचे रूल करते हैं, नेतृत्व करते हैं लोगों का, वहां पे ये लोग अच्छे से काम कर सकते हैं। तो ये चीज होता है। ऑफिसर ग्रेड का जॉब भी ये लोग कर सकते हैं, जिनका भी सूर्य के साथ अगर गुरु और सूर्य दोनों डेवलप हो तो। किस ग्रह की प्रधानता हथेली में है वो आप देख सकते हैं। अब देखिए गुरु के साथ अगर बुध, गुरु के साथ यदि आपका मरकरी जुपिटर के साथ अगर मरकरी डेवलप हो, ठीक है, तो ऐसे जातक आदर्शवादी कम हो जाता है। देखिए बुध हमेशा आपको चालाक बनाएगा। बुध प्रधान व्यक्ति बहुत चालाक, बहुत शातिर होता है और स्वार्थी भी बोल सकते हैं, मतलबी भी बोल सकते हैं, धोखेबाज भी बोल सकते हैं। ये लोग आदर्शवादी नहीं होते हैं। देखिए अगर गुरु और बुध दोनों अच्छा हो जाए आपके हथेली में भी और कुंडली में भी, तो ऐसे जातक अपने पद प्रतिष्ठा के लाभ के लिए कहीं भी किसी भी हद तक जा सकते हैं। ये चीज ध्यान रखना आपको होगा, ठीक है, किसी भी हद तक ये लोग जा सकते हैं। अब देखिए क्या होता है, अगर गुरु और बाहरी मंगल, जिससे कि हम लोग रक्षात्मक मंगल बोलते हैं, ठीक है, अगर गुरु और बाहरी मंगल डेवलप हो तो ऐसे जातक में उतावलापन बहुत कम हो जाता है, इच्छा शक्ति बहुत स्ट्रांग हो जाती है, ये लोग बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं, एक उतावलापन, एक जल्दबाजी वो खत्म हो जाता है। अब उसी के साथ मान लीजिए अंदरूनी मंगल डेवलप हो, मान लीजिए आपका गुरु बहुत अच्छा है हथेली में, जैसा कि मैंने अभी बताया है कुछ देर पहले, वैसी हो और आपका ये भी काफी अच्छा हो, तो क्या होता है ऐसे जातक को मतलब सेना हो गया, पुलिस हो गया, खेल प्रतियोगिता में लीडर बनने योग क्वालिटी होती है, ये लोग बनते ही बनते हैं, कैप्टन बनना या फिर आप बच्चे का भी आप देखेंगे हथेली में ये दोनों हो तो हर क्लास में वो मॉनिटर ही बनेगा। छोटा सा एग्जाम्पल मैं देख कर समझा रही हूँ आप लोगों को। सेना हो गया, पुलिस हो गया, खेल प्रतियोगिता, इन लोगों का लीडर जो होता है ना वो ये काम करते हैं, तो इनका ये चीज होता है। अगर आपका गुरु के साथ चंद्र विकसित हो तो कलाओं के क्षेत्र में ये लोग नेतृत्व करते हैं, डायरेक्टर बहुत बड़े बन गए, बहुत बड़े स्क्रिप्ट राइटर बन गए, जो कि ज्ञान द्वारा पैसे की अर्निंग, ऐसे भी गज केसरी योग का निर्माण हो जाना, यानी कि हथेली कुंडली कहीं भी गुरु और चंद्र की स्थिति अच्छी हो तो जातक कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि आपका एक तो इतना अच्छा ज्ञान, इतना अच्छा आपका आत्मा, ऊपर से आपका चंद्र, एक कलाओं का जो होता है, तो इन दोनों का मिश्रण बहुत लाभ पहुंचाता है। तो ये हो गया। अगर मान लीजिए गुरु और शुक्र, गुरु और शुक्र डेवलप हो जाए तो क्या होता है, तो देखिए गुरु और शुक्र अगर डेवलप हो तो ऐसे जातक खुश रहता है और सारी इच्छाओं को लाइफ में जो भी उनका ड्रीम डिजायर होता है ना वो पूरा जरूर करते हैं। आज करें कल करें, ये टाइम पे ही करते हैं। जिनके भी हथेली में गुरु और शुक्र बलवान हो, डेवलप हो, बहुत सारा वीडियो मैंने बना रखा है ना जिसमें कि डेवलप कैसे हो, विकसित अविकसित के बारे में, तो आप देख लीजिए अपने हथेली को। तो अगर हो तो ऐसे जातक अपने ड्रीम और डिजायर हर चीज पूरा करते हैं और खुश रहते हैं। ऐसे जातक अक्सर आप देखेंगे कितनी भी विपरीत परिस्थिति में ये लोग खुश रहते हैं। अब देखिए क्या होता है, गुरु पर्वत बहुत ज्यादा विकसित हो जाता है। मान लीजिए गुरु पर्वत में आप देखेंगे सेटिंग भी अप है, फिंगर भी काफी लंबी है और माउंट भी काफी उभरा हुआ है, तो अति कोई चीज अच्छा नहीं होता है ना। तो इसका मतलब हो जाता है कि ऐसे जातक अहम और घमंड बहुत हो जाता है और ऐसे जातक को हमेशा चाटुकार लोग पसंद होते हैं, जो उनका चमचागिरी करे, जो उनको चाटते रहे, जो उनको खुशामद करते रहे, इस टाइप के लोग आसानी से इनका फायदा उठा सकते हैं। क्योंकि कहते हैं ना, अहम और अहंकार जो इनको एकदम से करते रहे तो वो लोग इनको पसंद होते हैं और आसानी से उनका फायदा ये लोग उठा लेते हैं। यदि ये पर्वत धंसा हुआ हो तो क्या होता है, तो ऐसे व्यक्ति महत्वाकांक्षा नहीं होती है, कोई ड्रीम नहीं होता है, कोई इच्छा नहीं होता है, नेतृत्व नहीं कर सकते हैं सही से, और सही से जिम्मेदारियां उठाने में ये लोग असक्षम होते हैं। तो यही कुछ बातें थी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट थी। जब भी आप किसी के पाम को रीड करें या फिर खुद ही के पाम को देखें तो सबसे पहले बेसिक चीज़ को ज़रूर देखें। और जब भी बेसिक चीज़ों को देखें तो देखिए फिंगर की सेटिंग, जैसा कि मैं बोली हूँ, जैसे रूम होता है, रूम का दीवार होता है, जितना ज़्यादा रूम में स्पेस रहेगा उतनी ऊर्जा रहती है, क्योंकि यही माउंट में हमारा ऊर्जा स्टोर रहता है। और ये फिंगरें सब एंटीना का काम करती है, यूनिवर्स से सारे एनर्जी को एब्जॉर्ब करना। तो इसीलिए मैं बोलती हूँ लंबी फिंगर हो, ज़्यादा लंबा भी तो अति नहीं होना चाहिए, एक लेवल का लंबाई हो तो बहुत अच्छा संयोग, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बोला जाता है। और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें नए हैं तो। तो आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।